नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। मैं हूं पायल पवार और आप देख रहे हैं vocal News शहडोल। कभी लोग कर रहे लापरवाही तो कभी सरकारी कर्मचारी, ऐसे में कैसे होगा टीकाकरण का लक्ष्य पूरा? कोरोना की तीसरी लहर और ओमिक्रोन वायरस संक्रमण के कारण देश भर में लोगों में दहशत मची हुई है और सरकार भी इस बात को सुनिश्चित करने में लगी हुई है कि कोरोना के इस नए वेरिएंट से ज्यादा से ज्यादा लोगों को बचाया जा सके। किंतु इतने डर और खौफ के बावजूद कई लोग इसे गंभीरता से नहीं ले रहे हैं, ना ही ये टीकाकरण करा रही हैं, ना ही कोरोना प्रोटोकॉल की जारी गाइडलाइंस का पालन कर रही हैं। बात मध्यप्रदेश के शहडोल जिले की करें तो यहाँ भी लोग बेपरवाह घूमते नजर आते हैं, ना ये मास्क लगाते हैं, ना ही टीकाकरण करा रहे हैं, जिसके लिए प्रशासन डोर टू डोर वैक्सीनेशन तक की सुविधा उपलब्ध करा रही है और कई जागरूकता अभियान भी चला रही है ताकि कोविड वैक्सीन के टीकाकरण के लिए बचे हुए लोग जल्द से जल्द अपना टीकाकरण करवाएं और टीकाकरण सेंटर पर भी पहुंचें। वहीं आमजन के साथ साथ टीकाकरण अभियान में कार्यरत कर्मचारियों द्वारा भी वैक्सीनेशन महाअभियान में कम लापरवाही नहीं की जा रही है। ऐसा पता चला है कि टीकाकरण महाअभियान में पंचायत सचिव, रोजगार रोजगार सहायक और आंगनबाड़ी कार्यकर्ता द्वारा बहुत लापरवाही की जा रही है। ये लोग अपनी मनमर्जी से कभी भी किसी भी समय घर लौट जाते हैं, अपने काम को भी ठीक से नहीं करते। साथ ही ये लोगों को टीकाकरण कराने के लिए भी प्रोत्साहित और जागरूक नहीं करते हैं। जिसकी खबर मिलते ही शहडोल के अपर कलेक्टर अर्पित वर्मा ने पंचायत सचिव, रोजगार सहायक और आंगनबाड़ी कार्यकर्ता की सेवा समाप्ति के निर्देश दे दिए हैं। जब वैक्सीनेशन सेंटर पर पहुंचकर एएनएम शकुंतला नेताम ने अन्य कर्मचारियों से जानकारी ली तो पता चला कि शाम 6 बजे तक सिर्फ 7 लोग ही टीकाकरण के लिए सेंटर आए, जबकि 18 लोगों की वैक्सीनेशन की बुकिंग थी। जिसके बाद इनके सेंटर न आने से डोर टू डोर वैक्सीनेशन अभियान शुरू किया गया। फिर भी तय लक्ष्य के हिसाब से लोगों का टीकाकरण नहीं हो पाया, जिसकी वजह एएनएम को तहसीलदार ने बताई। उसने कहा कि पटवारी धन्नू केवट को डोर टू डोर वैक्सीन लगाने के निर्देश तो दिए गए थे, किंतु वह वैक्सीनेशन कार्य में उपस्थित नहीं रहे। जो लोग खुद ही अपने कर्तव्य को ठीक तरीके से नहीं निभा रहे, कोरोना के खिलाफ इस जंग में लोगों को टीकाकरण कराने के लिए अपना योगदान नहीं दे रहे हैं, ऐसे में भला कैसे वैक्सीनेशन के तय लक्ष्य को सरकार पूरा कर सकेगी। हाल ही में जिला कलेक्टर वंदना वैद ने भी जिले भर में लोगों को वैक्सीन की दोनों डोज लगाने की समझाइश दी थी, किंतु इसके बावजूद लोग अभी भी टीकाकरण में लापरवाही कर रहे हैं। उम्मीद है अपर कलेक्टर द्वारा टीकाकरण महाअभियान में कार्यरत कर्मचारियों की लापरवाही के कारण हुई सेवा समाप्ति के बाद अब किसी भी सरकारी कर्मी की अपने काम में लापरवाही करने की हिम्मत नहीं होगी और जल्द से जल्द इस महाअभियान का तय लक्ष्य पूरा हो सकेगा। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमें फॉलो और लाइक जरूर करें। धन्यवाद।